नमस्ते दोस्तों, मैं Aarohi Aarohi के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज यहाँ पे दो ऐसी स्पेशल रेसिपी लेकर के आई हूँ। दोनों स्पेशल हैं, मसाले जो होते हैं इसके एकदम स्पेशल होते हैं, अलग होते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। इसे आप नाश्ते में सुबह शाम दोपहर कभी भी खा सकते हो। इसे जब भी आप सफ़र में जाएंगे तो आज से इसको लेके जाएंगे। मैं जब भी सफ़र में जाती हूँ तो इसको अपने साथ लेके जाती हूँ, क्योंकि ये बहुत तीखे होते हैं और सफ़र में बहुत ज़्यादा तीखा खाने का मन होता है। तो ये रेसिपी बहुत ही स्पेशल है, एकदम पतली लेयर देखिए पराठे की, बहुत अच्छी है। पराठे तो कई तरीके के बनाए जाते हैं और किसी भी पराठे को ना हम लोग बोल ही नहीं सकते हैं। और इसके साथ एक स्पेशल टमाटर की रेसिपी बनाएंगे जिसे आप पंद्रह दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हो फ्रिज में, और अगर बाहर रखते हो तो चार पाँच दिन ही रखिएगा। कोई भी चीज़ फ्रेश बनाइए, फ्रेश खाइएगा। बाहर रख रहे हैं तो फ्रिज में भी बहुत लंबा जो चीज़ें रखी जाए उन्हीं चीज़ों को रख सकते हैं, हर चीज़ें नहीं। तो गर्मी के दिनों में बासी खाना बिल्कुल ना खाएं। और ये स्पेशल रेसिपी कैसे बनती है तो चलिए बना लेते हैं, वीडियो को बहुत लंबा नहीं करते हैं। इन दोनों रेसिपी को आप लोग ज़रूर बनाइएगा, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी न्यू वीडियो आप लोगों तक पहुंच जाए। तो इसके लिए लेने होंगे रेड रेड टमाटर, और नहीं मिलते रेड तो कोई बात नहीं, जैसे टमाटर हैं वैसे ले लो। और इसको दो टुकड़ों में कट करो और इसको कद्दूकस कर लेना। इसको आप महीन कट करके भी बना सकते हो, इसको आप हल्का सा बॉयल करके इसका छिलका उतार सकते हो, लेकिन हम थोड़ा सा जल्दी करना चाह रहे थे और ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है इस तरीके से बनाते हैं तो, और हमारे गैस की बचत होती है, असली ये बात है। तो देखिए गैस पे हम लोग इसको बॉयल करते, टमाटर के छिलके उतारते तो हमारे गैस की बच खपत होती। और यहाँ पे हम इसको कट करके बनाएंगे तो देखिए छिलके मुंह में आएंगे। बहुत लोगों को ना मुंह में छिलके टमाटर के आते हैं तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। और मैं सब्जी में भी टमाटर को इस तरीके से डालती हूँ, ये देखिए सारे टमाटर के छिलके निकल जाते हैं आराम से। तो यहाँ पे आपको देखिएगा कि न इन टमाटर के छिलकों का क्या ही ज़रूरत है सब्जी में। तो बहुत लोग होते हैं तो अच्छे नहीं लगते टमाटर, जब खाते वक्त आते हैं तो हमको भी नहीं अच्छा लगता टमाटर अगर मेरे मुंह में आता है तो। तो इस रेसिपी के लिए टमाटर के छिलके उतार ही लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। और आप थोड़ी सी हाथों की एक्सरसाइज कर लीजिएगा, कद्दूकस कर लेंगे ना तो ये रेसिपी और अच्छी बनती है और समय थोड़ा सा आपका बच जाएगा। किचन में पंखे के नीचे बैठ के कद्दूकस कर लो, आपकी गैस की भी बचत होगी, समय की भी बचत होगी, ठीक है। तो बहुत लोग कहते हैं मैं बहुत बोलती हूँ, उसके लिए थैंक यू. हम लोग का बोलना काम है, नहीं बोलेंगे तो हम लोग का काम रुक जाएगा। जो लोग हमें सुनते हैं दिल से वही ऐसा कमेंट करते हैं, इसके लिए दिल से ढेर सारा आप लोगों को प्यार।
हमारी तरफ़ से। Thank you.
अब यहाँ पे
इसके लिए एक स्पेशल मसाला देखेंगे। उस मसाले में है मिर्ची, जीरा, सौंफ, मंगरेला। तो एक एक चम्मच सारी चीज़ें ली हैं। मंगरेला आधा चम्मच लिया है और यहाँ पे आप लोग को मिर्ची अपने स्वाद अनुसार लीजिएगा, लेकिन ये जो रेसिपी है इसमें मिर्ची थोड़ी सी डालेंगे तभी बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही यम्मी लगती है मिर्ची से। तो इसमें मिर्ची भर के डालिए अगर खाते हो तो, नहीं खाते हो तो कोई बात नहीं, कम मिर्ची डालो। ये रेसिपी तेल से बनती है तो यहाँ पे मैं सरसों का तेल लूँगी, इससे बहुत अच्छी लगती है रेसिपी। इसके लिए घी नहीं लेना है, तेल ही लेना है। सरसों का तेल लेते हो तो बहुत अच्छी बात है। मैंने तीन इक्का सरसों का तेल लिया है जिसका स्वाद बहुत अच्छा होता है। हमारे यहाँ तीन इक्का सरसों का तेल ही आता है। अब यहाँ पे तेज़पत्ता डालेंगे, मिर्ची डाल देंगे और जब भी तड़का डालें तो गैस स्लो कर दें ताकि हमें तड़के को सेकना है, जलाना बिल्कुल नहीं है। सारी चीज़ों का फ्लेवर हमें चाहिए तो ये मसाले डाल देते हैं, सौंफ, जीरा, मंगरेला सारी चीज़ें डाल देते हैं और इनको अच्छे से सिकने देते हैं, थोड़ी सी चला भी देते हैं ताकि ये अच्छे से हर तरफ से सिक जाए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से इनको सेकना है, गैस को स्लो रखना है ताकि आपका तड़का बिल्कुल ना जले। तड़का जला देंगी तो सारी रेसिपी, सारी मेहनत आपकी यहीं पर बर्बाद हो जाएगी। तड़का जल जाता है, तड़का मेन होता है सब्जी का। अगर आपने तड़के जला दिए तो पूरे सब्जी में फ्लेवर एक अलग सा आएगा और सब्जी में टेस्ट नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम तड़के को देखिए गैस स्लो करके भून रहे हैं। यहाँ पे हमारा तड़का अच्छे से सिक जाए, खुशबू आने लगे, जलाना बिल्कुल नहीं है, इनको सेकना है और इनको कच्चा भी नहीं छोड़ना है, सेकना है। तो एक गैस स्लो करके देखिए सिक चुके हैं। अब हम इसमें जो टमाटर कद्दूकस करके रखे थे वो डाल देंगे। तो कद्दूकस करके रखने से टमाटर देखिए यहाँ पे आपके समय की बचत होगी, गैस की बचत होगी, बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें कोई टमाटर के छिलके नहीं है, छिलके तो इसके बॉयल करके भी उतार सकते हैं, लेकिन गैस की खपत होगी। हम्म? तो हमें किचन में काम करना भी है और अपनी सारी चीज़ों की बचत भी करनी है, तो इस तरीके से आप बनाइए इस रेसिपी को, आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगे। तो यहाँ पे थोड़े से इनको पकने देंगे, इनका कच्चापन जब दूर हो जाता है तो देखिए इस रेसिपी में आप ना यहाँ पर चीनी भी डाल सकते हैं, गुड़ भी डाल सकते हैं। मैं क्या डालूँगी चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आप चीनी खाते हैं तो वो ले लीजिए, कि मैं कहूँगी कि गुड़ से बनाइए, गुड़ ज़्यादा अच्छा होता है, इसे आप मिश्री से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़े से इनको पका लेंगे ताकि इनके सारे कच्चेपन दूर हो जाए। तो ये देखिए इनको पकने के बाद हम थोड़ा सा तोड़ करके टेस्ट के अनुसार इसमें गुड़ डालेंगे। आप चीनी यहाँ पे ले सकते हैं, देखिए मैं जैसे बोल रही हूँ आप चीनी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चीनी खाना पसंद करते हैं तो ले लीजिए, लेकिन मैं कहूँगी चीनी मत खाइए, कम खाइए, गुड़ खाइए। तो यहाँ पे गुड़ ले लिया, आप शक्कर भी डाल सकते हो, जो गुड़ का जो होता है शक्कर मिलता है मार्केट में तो वो भी आप ले सकते हो, वो शक्कर ही शायद कहते हैं, गुड़ का होता है।
जिसे पूजा वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है तो शक्कर के नाम से शायद मिलता है, मुझे नहीं पता है, उतना याद नहीं आ रहा मुझे थोड़ा सा, इसके लिए सॉरी। तो गुड़ लीजिए या तो चीनी लीजिए। <laughs> तो यहाँ पे अब हम थोड़े से डालेंगे और टेस्ट बढ़ाने के लिए अपनी रेसिपी का, इसमें नारियल। तो यहाँ पे कद्दूकस करके ले लिया है, सूखा नारियल का गोला था उसको कद्दूकस कर लिया और थोड़े से किशमिश जिसे धुल दिया है, अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, खजूर डाला है थोड़ा सा। यहाँ पे छुहारे भी आप ले सकते हैं, खजूर को अच्छे से धुलिए फिर कट कर लीजिए, बीज निकाल दीजिए। और यहाँ पे जैसे कि मैंने ना किशमिश को अभी डाल दिया है, आपको किशमिश नहीं पसंद जब इसमें अभी डालोगे तो किशमिश बड़े बड़े से फूल जाते हैं, लेकिन मुझे पसंद है इसलिए मैंने अभी डाल दिया है। आप नहीं चाह रहे हैं कि आपका किशमिश बड़ा बड़ा सा फूल जाए, ऐसे हो जाए तो फूला फूला जैसे नहीं पसंद है सॉफ्ट किशमिश, तो आप बाद में डाल सकते हैं। तो मैं अभी डाल रही हूँ, ठीक है, मुझे पसंद है। जब यहाँ पे सारे मसालों के साथ जब किशमिश पकता है तो बहुत अच्छा टेस्ट देता है, इसलिए मैंने अभी डाल दिया है। थोड़े से रेड मिर्ची पाउडर डालूँगी जिसे मैंने घर पे बनाया हुआ है। ये हमारे आरोही किचन टिप्स पे है, तो जाके देखिएगा वो रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। और कोई भी मीठे चीज़ में थोड़ी सी नमक डाल देते हैं तो इसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है, बढ़ जाता है। तो यहाँ पे थोड़े से चुटकी भर, जैसे कि आप लोगों ने देखा, बहुत सारा नमक मत डालिएगा। और ये देखिए सारे गुड़ जब पिघल जाएंगे तो ये देखिए इस तरीके से पकने लगेंगे, कितने सुंदर लगते हैं। और थोड़ा सा इनको अच्छे से पकाइएगा, एकदम थोड़ी से ना ये चिपचिपे लगने लगेंगे, जैसे कि एकदम चाशनी, एकदम ट्रांसपेरेंट, एकदम साइन करने लगेंगे जब पक जाते हैं। तो ये देखिए जैसे ये एकदम अच्छे से साइन कर रहे हैं तो थोड़ा सा इनको अभी गैस को बंद कर देंगे, बाद में ये और सूख जाएंगे। थोड़ा सा अच्छे से भून के ही पकाइएगा तो ये ज़्यादा देर दिनों तक रहते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। ये देखिए इस तरीके से होने लगे, ये देखिए बन गई है बिल्कुल एकदम चिपचिप सा, एकदम चाशनी जैसे नहीं होती उस तरीके से अच्छे से दिखने ही लगेगी आपको कि ये पक गई है। तो ये देखिए बन के तैयार हो चुकी है। उम्मीद करूँगी कि आप लोग को ये चटनी की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी, सच में बहुत अच्छी लगती है। तो बना के फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। हमें सब कुछ मिला, लेकिन बहुत ज़्यादा दुख के साथ कह रही हूँ कि मुझे कच्चा आम अभी तक नहीं मिला। मैं सबसे बोली लेकिन मुझे कोई कच्चा आम नहीं ला के दिया। अब इसके लिए एक स्पेशल मसाले से बना हुआ पराठे शेयर कर रही हूँ यहाँ पे। इसकी फुल रेसिपी बहुत जल्द लेके आऊँगी। तो यहाँ पे इसे रात के बज रहे थे दस और मैं ये पराठे बना रही थी तो थोड़ा सा सुट कर लिया है। यहाँ पे बड़ी बड़ी रोटियाँ बना लेनी है, सिंपल रोटी की तरह ही आटा को गूँथना है। और इसमें मैंने लिया था बहुत ही स्पेशल मसाला जिसमें मिर्ची है, सौंफ है और साबुत धनिया, लहसुन और इसमें मैंने लिया है बहुत सारी चीज़ें, नमक, तेल, थोड़ी सी काली मिर्च भी डाली है इस मसाले में। तो इसे अच्छे से शेयर करूँगी अपने दूसरी वीडियो में। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मंगरेला इसके ऊपर लगा के हम इसको बेलेंगे और थोड़ा सा आपको समझ में आ गया होगा। तो मसाले को ना आप पाउडर रखी हो तो एक बाउल में मिला लो। मैं फ्रेश मसाले बनाती हूँ, तुरंत ही मिक्सर में पीसती हूँ और इसका मसाला जो है फ्रेश बनाती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को धनिया है तो धनिया भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो ये पराठे बनाने की आइडिया दे रही हूँ, अभी रेसिपी फुल रेसिपी लेकर के बहुत जल्द आऊँगी। तो लोहे के तवे पे एक टिप्स और है किचन टिप्स के लोहे के तवे पे जब आप पराठे बनाती हैं तो वो पराठे कुरकुरे और क्रिस्पी बनते हैं। इसके परत जो है ऊपर की ये एकदम कुरकुरी बनती है, बहुत अच्छी लगेगी आपको। तो इनको आप ढेर सारा तेल में या घी में बनाइए या कम तेल घी में बनाइए। पराठे थोड़े से बहुत ज़्यादा कुरकुरे अच्छे लगते हैं, थोड़े से मैं ज़्यादा ही घी का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैं कभी-कभी पराठे बनाती हूँ तो अच्छे से बनाती हूँ, क्योंकि थोड़े से घी लगते हैं पराठे में तो थोड़ा और अच्छा लगता है। तो ये देखिए इनके परत जो होती है इतनी पतली होती है और अंदर से ये मसाले की फीलिंग इतनी यमी और टेस्टी सच में मस पराठे बनते हैं ना, इसे आप कहीं जा रहे हो सफ़र में तो अपने साथ रख लो, कुछ खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतने तीखे होते हैं, इतने अच्छे लगते हैं ये पराठे। तो सारे पराठे देखिए हमने बना लिए हैं गर्मा गर्म। तो जब भी मैं जाती हूँ सफ़र में तो इसको अपने साथ लेती हूँ, क्योंकि हर जगह सब कुछ खाने की अच्छी चीज़ें नहीं दिखती हैं और ये तीखे चटपटे आप खाते जाओगे पराठे तो आपको बोरिंग नहीं लगता है, वोमिटिंग नहीं होती लगती है, थोड़ा सा मुंह में तीखा उखा खाते रहते हो तो, तो बहुत अच्छी लगती है। हमारे घर के सभी लोग कहीं भी कहीं जाए ना तो सभी लोगों की आदत है मुझसे यही कहेंगे कि ये पराठे बना दो, हम लोग को वही लेके जाना है सफ़र में। इतना पसंदीदा है ये paratha कि रोज़ मैं बना के दूँ। मेरे घर में फरमाइश तो रोज़ आती है बनाने की, लेकिन मैं नहीं बनाती हूँ। कभी-कभी बनाइए पराठे, खाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो बहुत अच्छी लगती है पराठे। दोनों रेसिपी आप लोग को कैसी लगी हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। रेसिपी थोड़ी सी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों और मित्रों में भी ये रेसिपी शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Thank you.